पता दे ग्री मत्री नरुत्त मिश्रा ने कमलात पर तंजुकसा है उन्होंने कहा कि कमलात सन्यास लेने की उम्र में सहरा बांद रहे हैं जब सन्यास लेना चाहिए तब उनको भावी सीम बनने की कॉंग्रेस बात कर रहे हैं बनाने की बात कॉंग्रिस की दरव सीकेड़ आ रही है नेता प्रत्यपक्ष वही हैं पीसीसी चीफ भी वही हैं मुखी मंत्री भी वही थे और अब कॉंग्रेस के भावी सीम भी कमलनात ही यूँगे तो ग्रेमांतरी डॉक्टर नरुत्तम मिर्श्रा ने तंज कसा कमलनात पर कहा कि कमलनात सन्यास की उम्र में सहरा बांध रहे हैं उन्होंने कहा कि जब सन्यास देना चाहिए तब उनको भावी सीम बनाने की कॉंग्रेस बात कह रही है नेता प्रतिपक्ष वही हैं, पीसिती चीफ भी वही हैं, मुख्यमंतरी भी वही रहे और अब कॉंग्रेस के भावी सीम भी कमलनाती होंगे तो इस बड़ा बयान ग्रेमांतरी डॉक्टर नरुत्तम रिश्रा की तरफ से कमलनात सन्यास की उम्र में सहरा बांध रहे हैं अब कॉंग्रेस के भावी सीम भी कमलनात होंगे सन्यास की उम्र में सहरा बांध दिया अब आप देखो पूर्व मुख्यमंतरी वो ही है कांग्रेस के अद्यक्ष वो ही है निता प्रतिपक्ष वो ही है और भावी मुख्यमंतरी भी कांग्रेस की ओर से वो ही है जब चुना होगा तब कमलना जी मानी 77 साल के होगे इससे आपको कांग्रेस का भवश्य समझ में आएगा कि किसके ने तो तुम्हें सड़क पर लड़ने का संकल्प लिया जा रहा और अधिक चल्चा इस पर हम करेंगे हमारे साथ अमारे एक्जेकेटिव एडिटर मनुट सेन देखे माईने सीते से है कि कल कांग्रेस की जब बैटा कोई तो उसमें साफ हो गया कि 2023 का जो चुना होगा वो कमलनाथ के नेतरत में होगा तो भारती जनता पार्टी भी इस बात को समझ रही है लेकिन ये भी सच है कि कमलनाथ जी उम्र पर जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं जहां उनकी उम्र होगी तो उन्होंने उनके उम्र का हवाला किया यानि भारती जंता पार्टी इस मुद्दे को बनाने की तैयारी में है कि आप किसके नेतरत में चुनाओ रणना चाहते हैं और जंता किसको बोड़ देना चाहती है तो ये बताएंगी कांग्रेस कि ससितर साल के बैक्ति को आप बोड़ देना चाहते हैं जारतेईस में या किसी और को देना चाहे थे क्योंकि सिवराज जी उन से छोटे है और कमलनाज जी के उम्र खासी है तो उम्र का मुद्दा इसमें दिखाई देता है लेकिन जहां तक बात करें डक्टर नुत्तम मिस्रा की तो परियास में और बोलने की कला तो उनके पास ही पार्टी के भीतर उठा दिये कि एक बार फिर आपको नेत्रत कमलनाज का ही करना पड़ेगा उनके नेत्रत में आपको जाना पड़ेगा तो कॉंग्रेस इस बात को जरूर सोचेगी और जैसे ही नुत्तम मिस्राजी का बयान आया तो उस पर कॉंग्रेस ने भी पलटबार क कि बीजेपी और कॉंग्रेस का भी पक्ष जान लेते हैं हमारे साथ के के मिस्राजी जोड़ रहा है कॉंग्रेस प्रवक्ता है साथ में है देश वाजपाई जी जो कि बीजेपी से प्रवक्ता है अपना पक्ष रखेंगी बीजेपी के तरफ से लेकिन सबसे पहले सवाल मे मिर्षा जी इतने फ्री हैं कि उनके सारे जिपाट जिए खूद देखते हैं ताइब कानुन इवस्ता से संब्दीत महमला हो, पिस्तल लाइसंस का महमला हो, जिए सारे कानुन अप्रमार्षा मुख्यमंत्री जिए जिए खूद धूद हैं। और जो फुर्सक में जो रिसर्च कॉंग्रिस के लिए करते हैं और यह भी ताय है जरुट्पर मिश्टराजी की एक भुखसुल्टी इश्वर हमेशा मेंचेन देखे बगर वह अमिरशा अमिताप बच्चन नहीं रहेंगे उम्र के उस गैलिस पर वे भी जाएंगे जिस पर करते हैं और कमलनाची आज भी वो कान करते हैं राजनेती उतनी मेहनत करते हैं कि जवान आदमी या जवाब ले लेते हैं जी जवाब ले लेते हैं हितेश जी आपने सुना क्या कि मिश्रा जी ने वार अगर उन्होंने किया नरुत्म मिश्रा जी ने तो पलटवार भी सामने आज चुका है क्या कहींगे देखी ये वार पलटवार की बात नहीं है वह आप चलो समय की बात करते हैं तो हम चलो कर लेते हैं नरुत्म पिश्रा जी फ्री एं मान लिया तो कमनला जी बहुत व्यस्त हैं तो है कहां वो दुबई क्यों रहते हैं आप बताएं दिल्ली में रहें तो चल जाएगा देट फ्रस्टै प्रमू प्रति प्रदेश कोग्रेस के वो और सारा समय दुबईू में बिताते हैं तंखा मध्रिप्रदेश से लेते हैं प्रदेश कॉंग रेइस के समी नईवें उसके लिए तो नदारत है तो यदी कमलाज जी के पाद इतना काम है तो वो कौन सा काम है जो दुबई में बैठके निपकाते हैं था सुबह आपको पता है एक रोचक जानकारी में देता हूँ कि कॉंग्रेस के कारिकरताओं ने क्रेन बुलवाई थी जब कमलनाज जी आये थे उनको लगा था शाम तक उखाड़ के फिक देंगे अब शाम तक कबल असी साल के कमलनाज जी बार ही पढ़ गए उन कॉंग्रेस जी के उपर और आप शाम तक आते आते फैसला पलट गया मैं तो टिकरी रहूंगा और इसलिए आपने देखा होगा सारे फोटोग्राफ में कैसे चेहरे उत्रे हुए हैं नहां उत्सा होना चाहिए वाँ शोक सभा जैसा महोल था लिए एक सवाल था क्या यही कमलनाज थे जो 2018 2018 में आपके सामने खड़े हुए थे और नित्रत्व कर रहे थे सरकार में बापसी हुई अब यह तै कर दिया कॉंग्रेस में की 2030 में कमलनाथ होंगे तो क्या बीजेपी के भीतर चिंता तो नहीं है इस बार क्या बोला हिटेश वाजपाई जी ने क्या कहना चाहेंगे अब और देखियेगा एक बहुत पहले प्रशाष्टनिक वाक्टान से यह अफवा फैलाने वाले देश के दिश्मन होते हैं और उन्हीं अफवा फैलानों में डॉक्टर लीटेश वाजपाई जी कर भी नाम है कर देखिया जाते हैं तो वो कोई ख़दाने खरीदे नहीं आते हैं रहे कि तब सक्षिन आपरी का तो तो कहीं चीजी और के साथ वो देश पज़ेश के उनकी बीजने से काम स्क्राइब लेकिंगे मेरा तो बहुत नाई नाई किते बाल चलो अपना पासपोर्ट सार्जनिक करते चार देश और दिका लाएंगे तो काई के लिए जाते हैं अमरेका काई के लिए दूभई जाते बिल्कुल और उम्र से शुरू हुई यह जो डिबेट है मनुजी वो दुबई तक पहुंच गई है लेकिन देखना होगा क्या कुछ होता है आके फिलाल आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस चचा में हमारे साथ जुनने के लिए तो आपको बता दे एक बार फिर वा